यानि कि अगर आप 12th pass हैं, 12th pass हैं और आपकी age minimum 18 years है, 18 साल है तो आप airline airport में इस वाली vacancy के लिए आप eligible है, job पा सकते हैं दोस्तों, आज की vacancy है airline airport की, कहने का मतलब यह है कि अगर आज के इस वीडियो में जो भी vacancies हैं, जो भी job के बारे में आपको बताऊंगा, यहाँ पर अगर आपको opportunity मिल जाती है, तो आप airline airport में job पा जाते हैं और हमेशा की तरह three very important points आपको बताना चाहूंगा, सबसे पहली बात, job ढूडने का एक mobile application आपको recommend कर रहा हूं, link उसका मैंने डाल रखा है, video के description में, video को पूरा देखने के बाद, description में जाकर, उस mobile application को install कीजेगा, login कीजेगा, और अपने according, जहां भी जिस city में भी आपको job चाहिए, देखिएगा, maximum chances होते हैं कि वहाँ पर आपको job मिल सकती है, fraud से बचे, जाल सालो से बचे, so friends, Akasa Air की, आज की ये जो वेकेंसी है, जिसका regarding मैं आपको update दे रहा हूं, वैसे तो ये वेकेंसी नई नहीं है, नई मतलब इसका already पहले notification आ चुका था, लेकिन दोस्तों अभी भी ये वेकेंसी reflect कर रही है, और सबसे बड़ी बात, ये walk-in interview नहीं है, अगर walk-in interview होता, तो मैं ये कहता, या फिर आप ये कहते, कि इसका date निकल चुका है, तो अब इसमें try करने से क्या फाइदा, लेकिन दोस्तों, ये walk-in interview नहीं है, अगर आप customer service के लिए apply करना च नहीं, so friends, start करते हैं, सबसे पहले, ground staff में customer service की जो vacancies है उनके बारे में, बात करें position की, तो आपका यहां पर position होगा, service officer, executive, senior executive, या फिर supervisor, इने में से किसी में भी आपका, आपकी eligibility criteria और experience के basis पे selection हो सकता है, job मिल सकती है, बात करें job description, यानि कि आपको काम क्या करना है, तो arrival, departure departure, wheelchair passenger, lady with infant, passenger with special needs, या फिर इस तरह के जितने भी points है, reservation हो गया, tickting हो गया, boarding rate हो गया, या और भी सारे जगह पे, जहां पर आपको customer service के according help करने की, या फिर अपना job perform करने की requirement आ सकती है, वो सारे के सारे काम आपको करने होंगे, बात-बात की details आप देख पा रहे हैं, वीडिय 10 plus 2, यानि कि अगर आप 12th pass हैं, 12th pass हैं, और आपकी age minimum 18 years है, 18 साल है, तो आप airline airport में इस वाली vacancy के लिए आप eligible है, job पा सकते हैं, ये अलग बात है कि अगर आप graduate हैं, तो आपको preference मिलता है, सबसे खास बात इस vacancy के लिए male female दोनों eligible है, fresh experience दोनों eligible है, आप किसी भी state, किसी apply करना चाहते हैं, तो आपका होना चाहिए 2 to 4 years experience, बात करें benefits की, तो यहाँ पर आपको medical insurance मिलता है, साथ ही साथ आपके अलावा 6 लोगों को free और unlimited flight tickets मिलते हैं, free flight ticket का मतलब होता है, कि जो basic taxes होते हैं, वो applicable होते हैं, और unlimited का मतलब आप जितना चाहें, travel कर सकते हैं, तो अगर अगर आप इस vacancy के लिए eligible हैं, आपको लगता है कि आपको इसके लिए apply करना चाहिए, तो video के screen पे जो अभी आप email address देख पा रहे हैं, इस पे आप अपना resume, photo और जितने भी documents हैं, उन सबकी scan copy आप भेज़ दीजिए, और उसके बाद best of luck, customer service की इस vacancy के बाद, अब हम बात इसके norms के according, जो भी आपको advisory दी जाती है, जो भी आपको training दी जाती है, उसके according आपको काम करना पड़ता है, जिसमें passenger उनके baggage, airline की safety security को ध्यान में रखना होता है, जो additional details हैं, आप उसको देख पा रहे हैं, video के screen पे इसे देख लीजे, जान लीजे, समझ लीजे, interview में ये बह बहुत कामाता है, बात करें education qualification की, तो आपकी qualification होनी चाहिए minimum 12th pass, age होनी चाहिए minimum 18 years, तो अगर आप 12th pass हैं और आपकी age 18 years minimum है, तो आप airline airport में job पा सकते हैं, इस vacancy के लिए आप eligible हैं, यहाँ भी benefits बिल्कुल सेम हैं, यानि कि medical insurance मिलेगा, साथी साथ आपको 1 plus 6 flight tickets मिलते हैं, Friends, Akasa Air में security department के लिए अगर आप job पाना चाहते हैं, इस वाली vacancy के लिए apply करना चाहते हैं, तो दोस्तों apply करने का link मैंने डाल रखा है वीडियो के description में, जब आप उसे click करेंगे, तो कुछ इस तरह का webpage open होता है, आप इसे बिल्कुल सही तरीके से as per your details, सही तरीके से fill up कीज और उसके बाद आपको wait करना है company के side से invitation mail का, उमेद करता हूँ, वीडियो काम का लगा, चैनल काम का लगा, like, subscribe और share जरूर कर लिजेगा, और अगर interview के तयारी करनी है, तो उपर वाले वीडियो को और 8th, 10th, 12th और graduation के basis पे अगर job पाना है, तो नीचे वाले वीडियो को ज जबूर देखें, best of luck!